एक्सरसाइस करना स्वास्त के लिए बहुत बहुत अच्छा होता है ये तो आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ लेकिन जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ आज इस वीडियो के माध्यम से वो थोड़ा सा अलग है मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप रेगुलरली एक्सरसाइस करोगे मतलब जिम जाओगे या रनिंग करोगे जोगिंग करोगे या घर पे ही डंबेल्स उठाओगे लोहे लंकल उठाओगे या कोई बार बेल वगरा लाके घर पे ही करोगे काम या कोई डिप्स लगाओगे बैठक लगाओगे अपने बाइसेप ट्राइसेप स्टमक लेग्स सब पे वर्क करोगे वर्क आउट करोगे तो आपकी सेक्स लाइफ अगर यहां है ना तो यहां पे आ जाएगी अगर जमीन पर है तो आसमान पर आ जाएगी और अगर पाताल पर है तो भी आसमान पर आ सकते हैं पूरा चेंज हो जाएगा आपकी performance एकड़म जबरदस्त हो सकती है सिर्फ exercise करने से कैसे आपको जानना है और अगर जानना है तो आपको एक ही चीज़ करना है आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया हो तो प्रीज सब्सक्राइब कर देना है देखिए फ्रेंड्स exercise जब आप करते हो तो आपका जो brain है ये brain ये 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 मगच ये दो type के hormones को release करता है एक तो है dopamine और दूसरा जो है endorphin ये बड़े हैपी वाले hormones होते हैं ये आपको बहुत बहुत खुशी प्रदान करते हैं जब आप खुश हो जाते हो तो आपके जीवन में जो अगली है उसको भी आप पगली बना देते हो प्यार में खुशी नियुच्छावर करते हो उस पर क्योंकि आपको मालूम है आपको मैंने भी सिखाया है आपके teachers ने भी सिखाया है आपके parents ने भी सिखाया है कि खुशी जितनी बाटोगे न उतनी बढ़ती जाती है तो खुशी तो आप बाटोगे dopamine, endorphin की मदद से आपको बहुत बहुत खुशी मिल रही है आनन्द मिल रहा है तो इस आनन्द को अपनी पतनी अपनी girlfriend, अपनी live-in partner तत पहुचा ही दोगे तो इसलिए exercise करना ज़रूरी है यह दो hormones, dopamine और endorphin brain secret करता है जब आप exercise करते हो इसका proof मैं आपको बताता हूँ किसी बच्चे को जब आप खेलते हुए, देखते हुए आज भी cricket खेलते हुए football खेलते हुए क्या आपकी इच्चा नहीं होती है खेलने की बच्चपन में जो आप देखते थे आप पढ़ाई कर रहे हुए, आपकी 10 की exam में आपका भाई, आपकी बेहन खेल रहे है उनको देखकर आपको खेलने की इच्चा नहीं होती थी क्या ये इसी कारण से ही है क्योंकि जब भी हम खेलते हैं, exercise करते हैं कुछ भी workout करते हैं तो ये दो hormones release होते ही होते हैं तो ये तो पहला कारण में आपको बता दी दूसरा ये है कि आपकी body अगर भद्दी हो रही है आप रोज beer पीते हो और आपके male boobs बने हुए है तो पत्नी के सामने shirt उतारने में आपको शरम आ रही है आपकी girlfriend के सामने आप अपनी t-shirt उतार नहीं पा रहे हो light off कर रहे हो, उसके बाद sex कर रहे हो उसमें क्या मज़ा है या अच्छा बताओ कि अगर आप exercise कर रहे हो तो क्या आपकी cigarette पीने की इच्छा होगी क्या? नहीं होगी क्या आपकी beer पीने की इच्छा होगी क्या? बिल्कुल नहीं होगी ये सारी इच्छा हैं आपकी मर जाएगी बल्कि आपकी इच्छा होगी कि या थोड़े फल खालू थोड़े dry fruits चबालू थोड़े केले खालूं, दूद पीलूं, इन पैसों से वे प्रोटीन खरीदूं, इत्ती एक्साइस कर रहा हूं, इससे बॉड़ी शेमिंग की प्रोब्लम अगर हो रही है, वह सारे मर्दों को बॉड़ी शेमिंग की प्रोब्लम है, अरे मर्दों को क्या औरतों को भी है, प्रेगनेंसी के बाद स्ट्रेच माः का जाते हैं, प्रेगनेंसी के बाद मोटा पा आ जाता है, तो अगर आप दोनों कपल, कपल मतलब दोनों हज़बन और वाईब, आप जो कपल है, एकसाथ एकसाइस करें, तो सोने पे सुआगा वाली कंडिशन हो सकती है, ये भी आप ट्राइ कर सकते हैं तो second reason जो मैंने बताया है वो ये है कि body shaming से आप बज पाएंगे आपकी body भद्ती नहीं दिखेगी छे मैंने gym जाओ और देखो कितना कितना परिवर्तन आपके अंदर आ जाएगा तो दो कारण मैंने बताये हैं कि exercise करेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा और एक और बात मैं आपको बताओं कि आपका जो विर्य है ये गाड़ा हो जाता है exercise करेंगे तो आप दूद पिएंगे आप दही खाएंगे आप फल खाएंगे आप नॉल्वेज में जो है boiled eggs खाएंगे soup पिएंगे chicken का ये जो भी आप अच्छे अची चीज़े खाएंगे न जब तो आपका विर्य भी गाड़ा हो जाएगा तो ये भी एक extra benefit भी आपको मिलने वाला है performance आपका लंबा चलेगा ठीक है और अगर कोई problems भी आपको आ रही है वो भी हट जाएगी सारी problem से exercise ही करना है किसी भी form का exercise आप कर सकते हैं तो exercise करो और sex power बड़ा लो किसी बंगाली बाबा के पास जाने की जरुवत है यह नहीं sexual artist के पास जाने की जरुवत है यह यह नहीं exercise करो sex power बड़ा लो जो भी information मैंने दी है I'm sure आपको अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो क्या करना है चैनल को subscribe करना है वीडियो को like करना है friends से share करना है और bell icon को hit करना है जिससे मेरे सारे videos आपको आसानी से मिल जाएंगे फिर मिलता हो किसी और दिन ऐसी ही tips और tricks आपके साथ share करते हुए तब तक के लिए bye take care friends